हेलो बच्चों, आज हमारा question है, the cost of one dozen egg is rupees 46.50, find the cost of 144 eggs, क्या करा, एक dozen egg की कीमत कितनी है, 44.50 रुपीज, ओके, तो मुझे 144 egg की कीमत दिखालनी, बैस सब चे पहले तो को एक dozen की बोलना है, तो एक dozen में कितना होता है, one dozen equal to, कितना होता हमारा, one dozen equal to 12 egg होगा, ओके, एक dozen में कितने होते, 12 होते, तो it means 12 egg की कीमत कितनी दे रखी, 46.50 रुपीज दे रखी, तो हम लिख सकते है, cost of 12 eggs, बैस क्या है, 46.50 रुपीज है, बैस 12 कहां सा है, क्यूंकि one dozen दे रखा, तो one dozen equal to, कितना होता हमारा, 12 होता है, ओके, तो हम कह सकते है, cost of one, हमें one की फैन ओट करना, cost of one egg, क्या हो जाएगा, 46.50 upon कितना हो जाएगा, 12, ओके, अगर मैं यहां से देखू, यह point remove करूंगा, तो point के बाद कितनी digit है, one और two, तो यहां दो zero आ जाएगे, बैस point की बाद जितनी digit होंगे, उतने upon में क्या लगेंगे, 0 लगेंगे, अब इस zero से यह कट गया, हमार पार क्या बचरा, 4, 6, 5, upon one, 20, ओके, five से कटेगा, ओके, तो five टूजा क्या हो जाएगा, ten, और five टूजा ten, five four जा, twenty, अब यहां देखेंगे, five nine जा, forty five, one बचरा, five three जा फिप्टीन, या हम यहां पर सीधी सीधी जैसे हमारे यहां पर कितना आया था, यहीं भी हम डिवाइड भी कर सकते हैं, जैसे forty point five, forty point five zero upon कितना था, twelve था, तो twelve से डिवाइड करेंगे, सीधी सीधी, same simple हो जाए, question, forty six point five zero, twelve, twelve three जा कितना होता, thirty six, six मैं सिख गे, zero, यहां पर बच्चा का one, यह point यहां जाएगा, ओके, यह डिजिट यहां जाएगे, अब twelve, one hundred five, कितना टाइम जाएगा, but twelve, eight जाak, कितना होता, eight जाएट उजा, sixteen, eight बच्चा आएट जाएट, nine, 12, eight जा, ninety six, fifteen मैं से six गया, यहां बच्चा मारा nine, okay, यहां nine गया, zero, यह आएगा, यहां, अब twelve seven जा, seven जा, fourteen, और seven जाएट, कितना होता, 84, तो twelve seven जा मारा कितना हो जाएगा, 84 हो जाएगा, 10 में से 4 गए 6, point लगा हुआ, 0 बढ़ेगा, ओके 12, 5 जा 60, भाई एक अंडे की कीमत कितनी है, 3 रूपीज 8, 7, 5 पैसा, अब मुझे ही निकालनी थी 144 X से, तो क्या हो जाएगी, cost of 144 X, ठीक है 144 X, क्या हो जाएगी भाई, हमारा 144 X कितना हो जाएगा, 3.875, अब इनको आब इन्टू कर लो, अब देखो भाई, 3.875 X 144, अब देखो, 4, 5 जा 24, 7 जा, 28, 28, 30 हो जाएगा, टू, 4, 8 जा, 32, और 3 कितना हो जाएगा, 35, 4, 3 जा 12, और 3, 15, ऐसी से, 00551, अब देखो, 1 से जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये क्रोस, ये क्रोस, क्या हो जाएगा, 5, 7, 8, 3, अब यहाँ देखो, 0, ये वाला, 0, यहाँ 5, 5, 10, 10 कर, 0, 7, 5, 5, 10, 17, एक 18, ओके, 8 और 5, 13, 14, 15, और यहाँ 4, तो यहाँ पर कितना रहा, 4, 5, 8, 0, 0, 0, कितने डिजिट के पहले पॉइंट है, 1, 2, 3, तो 1, 2, 3, यहाँ पर पॉइंट आ जाएगा, ओके, कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर पॉइंट, 8, 5, 13, यहाँ पर 5 आएगा, जोको 8, 5, 13, 1, 15, 3, 1, 4, 1, 5, ठीक है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 5, 5, 8, हमारा आ जाएगा भाई, 5, 1, 2, 3, यहाँ पर पॉइंट आ जाएगा, तो इस खाटा देंगे, यहाँ हमारा आंसर आ गए, को के जाएगा.